नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे INB versus PLO के मैच के बारे में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इस मैच के डिटेल्स के बारे में, इस मैच के पिच रिपोर्ट के बारे में, इस मैच की दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी इसके बारे में, और मैं कुछ आपको प्लेयरों के स्टैट्स दिखाऊंगा जिससे कि आप अपनी खुद की एक विनिंग टीम बना सकते हैं, चाहे वो Dream11 का ऐप हो या फिर कोई भी ऐप हो, एक अच्छी विनिंग टीम आप उसमें बना सकते हैं। साथ ही साथ मैं आखिर में आपको Dream11 की तीन विनिंग टीम्स दिखाऊंगा जिससे कि आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, साथ ही साथ ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। तो ठीक है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को मैच की डिटेल से। तो मैच है INB versus PLO के बीच, यानी Indo Bulgarian CC versus BSC MU पोल प्लोविड प्लोवडिव के बीच। दोस्तों, इस सीरीज का ये तेरहवां मैच है, थर्टीन्थ ऑफ मैच है ये दोस्तों। Fan code ECS T10 Bulgaria है दोस्तों सीरीज का नाम। वही ये मैच है आठ जुलाई 2021, यानी कल ये ये मैच है सुबह साढ़े ग्यारह बजे। अब बात कर लेते हैं वेन्यू की, तो वेन्यू है Vasil Levski national sport academy Sofia, यहाँ पे ये मैच होने वाला है। और आप अब देख लेते हैं हम पिच रिपोर्ट के बारे में। तो पिच रिपोर्ट के अनुसार ये पिच थोड़ी गेंदबाजों के लिए सहायक रहेगी दोस्तों। बल्लेबाजी यहाँ पे करना थोड़ा मुश्किल है। यहाँ पे अराउंड एवरेज स्कोर की बात किए करें तो सेवेंटी थ्री का एवरेज स्कोर होता है, क्योंकि ये टी टेन का मैच है तो पिचहत्तर के आसपास यहाँ पे एवरेज टोटल होता है। लेकिन हो सकता है कि कल यहाँ पे ज़्यादा भी स्कोर हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे पिच थोड़ी अच्छी लग रही है। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन, तो वो कुछ इस तरह से रहेगी। सबसे पहले बात करेंगे INB की प्लेइंग इलेवन, तो उसमें कुछ इस तरह से रहेंगी। प्रकाश मिश्रा, एस खान, एच लाकोव, उसके बाद B Tahiri, Rohit Singh, Siddh Kulkarni, Suraj Negi, U Shiv U U Shivanari, V Viswanathan और एस कुलकर्णी। इस तरह से रहेगी INB की प्लेइंग इलेवन, या आप इसे प्रोबेबल इलेवन भी कह सकते हैं। आप बात कर लेते हैं PLO की प्लेइंग इलेवन या प्रोबेबल इलेवन, तो वो किस तरह से रहेगी। तो उसमें सबसे पहले गए S Ali, S Hussain, Z Abidi, Ali Hussain, Amir Nakhuda, Parth Acharya, Aditya Patma Patnam Patnam, Naib Zayed, Ali Luqman, H Hussain और ई अल्ताफ। तो इस तरह से रहेगी प्रोबेबल इलेवन या फिर आप प्लेइंग इलेवन कह सकते हैं पीएलओ की। अब बात कर लेते हैं कुछ ऐसे प्लेयरों की टॉप पिक्स या हॉट पिक्स भी आप इन्हें कह सकते हैं। अगर मैं ये दिखा रहा हूँ वो अगर आप देख लेंगे तो आपको अपनी खुद की एक विनिंग टीम बनाने में काफ़ी आसानी होगी, काफ़ी हेल्प होगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा भी ऐप हो। तो सबसे पहले बात करते हैं अली हुसैन की। दिया दोस्तों, अली हुसैन एक अच्छे ऑलराउंडर है दोस्तों, साथ ही साथ ये काफ़ी बढ़िया बैटिंग और बॉलिंग कर लेते हैं। और एक बड़ी बात है कि ये इनको बॉलिंग दोनों दो ओवर ज़रूर मिलने वाली है, हर मैच में मिलती है। और साथ ही साथ ये ओपनिंग के लिए आते हैं तो ज़्यादा अच्छे पॉइंट आपको दे सकते हैं। दूसरे है रोहित धीमान। तो तो रोहित के बारे में बात करें तो अगर इनके जो चार मैचेस हुए उनके बारे में बात करते तो उन्होंने अब तक ड्रीम इलेवन में 62 पॉइंट दिए हैं, 75 पॉइंट दिए, 41 पॉइंट दिए और 38 पॉइंट दिए। अराउंड इन्होंने 200 से ज़्यादा पॉइंट अब तक दे दिए सिर्फ चार मैचेस में। तो आप ही देखिए कि क्यों क्यों हम इनको नहीं लेंगे, तो आप ज़रूर इनको अपने टीम में शामिल करने की पूरी कोशिश कीजिएगा। बात कर लेते हैं मोहम्मद उज़ैर की, तो he has a picked up up four wickets in three games. इन्होंने सिर्फ तीन मैचेस में चार विकेटें ली है, वो भी टी टेन का मैच है दोस्तों। चार विकेटें तीन मैचेस में काफ़ी बढ़िया होती है। Also he also picked three wickets haul in the game of against M U S. M U S के खिलाफ इन्होंने तीन विकेटें ली थी, जो छः जुलाई को ये मैच हुआ था, इसमें उन्होंने तीन विकेटें ली थी। तो काफ़ी बढ़िया है गेंदबाज, ज़रूर अच्छे खासी बॉलिंग और बैटिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इनको पिक करने की कोशिश कीजिएगा। उसके बाद बात करते हैं प्रकाश मिश्रा की। जी हाँ दोस्तों, in only four games he has smashed closed to 500 fantasy points. इन्होंने अब तक सिर्फ चार मैचेस खेली है दोस्तों और करीब करीब 500 पॉइंट वो दे चुके हैं ड्रीम इलेवन में। तो आप सोच ही सकते हैं दोस्तों किस तरह से ये, किस तरह के प्लेयर है, तो आप ज़रूर कोशिश कीजिएगा इन्हें भी अपने टीम में लेने की। साथ ही साथ अगर बात करें, उन्होंने अब तक डेढ़ सौ रन बना लिए है अपने बल्ले से, बहुत ही ज़बरदस्त, और साथ ही साथ छः विकेटें भी उनके नाम हो चुकी है। तो देखिए दोस्तों, उनके प्रदर्शन से ही आपको पता चल चुका होगा कि उनका हर टीम में रहना काफ़ी ज़रूरी है। अब बात कर लेते हैं एस हुसैन की। He is likely to open batting and can go after the bowling during the field restrictions. He has scored 115 in four games. मतलब ये दोस्तों काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग कर लेते हैं आफ्टर काफ़ी अच्छे बल्लेबाज है और उन्होंने दिखा भी दिया है क्योंकि अब तक उनके बल्ले से 115 यानी 115 रन निकल चुके हैं, जिसमें उनका हाई स्कोर सड़सठ का यानी 67 का है। तो काफ़ी अच्छे ये भी प्लेयर है, ज़रूर आप इन्हें भी पिक कर सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया बढ़िया स्टैट्स मैंने दिखा दिए दोस्तों, ज़रूर आप कोशिश कीजिएगा इन सबको अपने टीम में रखने की, एक विनिंग टीम बन सकती है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आखिर में चलते हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे और दिखा दूंगा तीन ड्रीम इलेवन की टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग या हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं। तो अभी हम बात करते कर रहे हैं I N B versus P L O के बीच होने वाले मैच की। तो ये मैंने हाईलाइट करके दिखा दिए, उस पर हमें क्लिक करनी है दोस्तों। आप अगर पहली बार टीम बना रहे हैं तो आपको क्रिएट टीम पर क्लिक करनी है। मैंने ऑलरेडी तीन टीम्स बना के रखी है, मैं सिर्फ my team पर क्लिक करूंगा और एक एक टीम को एडिट करके दिखाऊंगा और किसको कैप एडिट करके किसको मैंने टीम में लिया है, किसको नहीं लिया है और आखिर में किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया है वो भी दिखा दूंगा। तो चलिए my team पर क्लिक कर लेता हूँ, पहली टीम को एडिट करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले हम आते हैं कीपर पर। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कीपिंग में एस हुसैन को पिक किया है, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, ज़रूर आप इनको पिक कर सकते हैं। अब चलते हैं बल्लेबाजी पर। तो तीन बल्लेबाजों के साथ मैं यहाँ पे जाने वाला हूँ, ए हुसैन के साथ, एच लाकोव के साथ। ये दोनों के दोनों काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, ज़रूर अच्छा खासा अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन्हें भी पिक करने की कोशिश कीजिएगा। इसके बाद आर धीमान को भी मैंने फिर से यहाँ पे पिक कर लिया है, जैसे कि मैंने स्टैट्स में दिखा है, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, ज़रूर आप इनको पिक कीजिए। तो इस तरह से ही टीम बनाई है दोस्तों। अगले चार अब ऑलराउंडर देखने हमें, हमने यहाँ पे फिर से जैसे कि हमको बताया था कि पी मिश्रा ने करीब करीब 500 पॉइंट दिए, तो आप देख सकते हैं चार सौ पिचासी पॉइंट अब तक वो दे चुके हैं, तो ज़रूर इन्हें हर टीम में हम रखेंगे। अब चलते हैं एस अली को हमने इस टीम में पिक किया है और जे आसिफ को भी पिक किया है और उसके बाद हमने पिक किया है ए अहमद एल को हमने इस टीम में पिक किया है। तो काफ़ी बढ़िया चारों ऑलराउंडर हमने ले लिए इस टीम में, काफ़ी अच्छी टीम बन रही है। तो अब गेंदबाजी पे चलते हैं। यहाँ पे यम उजीर वन को हमने इस टीम में शामिल किया है, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, अच्छी खासी गेंदबाजी और विकेट्स भी इनको मिलते हैं। एस नेगी को भी हमने पिक किया है, ये भी बढ़िया प्लेयर है और अच्छी खासी बॉलिंग कर सकते हैं। इसके बाद हमने पी आचार्य को लिया है, ये भी काफ़ी बढ़िया बॉलर है, ज़रूर आप इनको भी पिक कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारी ये पहली टीम बन चुकी है दोस्तों। आ, मैं कंटिन्यू पर क्लिक कर लूँगा और किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया है वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं, कैप्टन मैंने पी मिश्रा को बनाया, जैसे कि मैंने स्टैट्स में बताया है कि 400 के जैसे प्लस से 400 प्लस पॉइंट अब तक इन्होंने दिए, तो ज़रूर आप इन्हें ही पिक कीजिए पहली टीम में। और वाइस कैप्टन मैंने इस बार पिक किया है जो कीपर है एस हुसैन को पिक किया है। अच्छे बल्लेबाज है दोस्तों, साथ ही साथ कीपिंग करते हैं तो बोनस पॉइंट ही हमें दे सकते हैं कीपिंग के यानी स्टंपिंग, कैचेस वगैरह, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं वाइस कैप्टन के लिए या फिर कैप्टन के लिए भी ज़रूर जा सकते हैं। तो एक बार टीम प्रीव्यू ज़रूर करा दूंगा दोस्तों। देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक कीपर को लिया एस हुसैन, उसके बाद तीन बैट्समैन है एच लखनऊ लकोव, उसके बाद ए हुसैन और आर धीमान। तो चार ऑलराउंडर के साथ हम यहाँ पे जाने वाले हैं दोस्तों। S Ali, P Mishra, A Ahmedel और जे आसिफ को हमने इस टीम में शामिल किया है। तो वही हमारे पास तीन गेंदबाज है, पी आचार्य, एम उजीर और एस नेगी। तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों। कैप्टन हमने ए एस हुसैन, ए माफ़ कीजिएगा पी मिश्रा को बनाया, तो वही वाइस कैप्टन हमने एस हुसैन को बनाया। कैप्टन जो बना है वो ऑलराउंडर है, तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों में हमें अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। साथ ही साथ हमने वाइस कैप्टन जो बना है एस हुसैन, तो वो भी कीपर है दोस्तों, तो वो भी हमें कीपिंग के बोनस अलग से पॉइंट दे सकते हैं। तो इस तरह से ये टीम बन चुकी है। इस टीम को सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम एडिट करके देख लेते हैं। तो दूसरी टीम में हमने कीपिंग में फिर से एस हुसैन को चांस दिया है दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। बैटिंग पर चलते हैं तो हमने यहाँ पे बैटिंग में बैटिंग पर ज़्यादा जोर दिया है। पांच बल्लेबाजों के साथ हम जाने वाले। ए हुसैन को तो लिया ही है, एच लको को भी लिया है दोस्तों, लेकिन इस टीम में हमने जी सिंह को लिया है। ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों और अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं। उसके बाद हमने जी सिंह को लिया है, इन्होंने भी पिछले दो मैचेस में काफ़ी बढ़िया परफॉर्म किया है, तो ज़रूर इनको भी आप पिक कर सकते हैं। आर धीमान को भी हमने वापस से पिक किया है। तो आखिर में हमने लिया है वी सुरेश बाबू को, तो काफ़ी बढ़िया प्लेयर ये भी है, अच्छे खासे बैटिंग कर सकते हैं पांचों के पांचों बल्लेबाज, इसीलिए हमने इस टीम में उनको पांचों प्लेयरों को इस बैटिंग के लिए चुना है। तो आखिर में इसके बाद पांच बैट्समैन लेने के बाद हमारे पास ऑलराउंडर दो ही ले सकते हैं हम। हमने वही पिक किया है पी मिश्रा को, तो हमें हर टीम में पिक करना ही होगा। उसके बाद हमने दूसरा जो लिया है ऑलराउंडर वो है एस अली को। काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है दोनों की दोनों, ज़रूर अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं आपको, आप इनको चूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। गेंदबाजी की बात करें तो ये मुजीर वन को लिया है दोस्तों। उसके बाद हमने यहाँ पे डी शर्मा को शामिल किया है, ये भी अच्छी गेंदबाजी करते हैं, लेकिन अच्छे प्लेयर है दोस्तों, लेकिन उनके पॉइंट अभी कम है दोस्तों, लेकिन आप इन्हें भी पिक ज़रूर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद पी आचार्य को भी हमने इस टीम में वापस से चुना है, तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों। ये भी हमने यहाँ पे पांच बल्लेबाज लिए, यानी आपको बल्लेबाजी में कोई भी पॉइंट दे आपको पॉइंट ज़रूर मिलेंगे। तो ठीक है दोस्तों, कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे और किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया ना वो भी देख लेते हैं। तो इस टीम का कैप्टन मैंने बनाया एस हुसैन को, जैसे कि आपको बताया था मैंने पिछली बार, आप इनको भी कैप्टन बना सकते हैं। तो मैं उनके साथ कैप्टन के लिए जा रहा हूँ। एच लोको को हमने वाइस कैप्टन बनाया, ये भी अच्छे प्लेयर है, ज़रूर आप इन पर भी दाव लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो इस तरह से हमारी ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। एक बार टीम प्रीव्यू करा देता हूँ दोस्तों। तो यहाँ पे हमने एस हुसैन को फिर से कीपिंग में लिया है, पांच बल्लेबाजों को इस टीम में हमने शामिल किया है। सबसे पहले एच लको को, जी सिंह को, वी सुरेश बाबू को, ए हुसैन को और आर धीमान को लिया है। तो वही हमने हमारे पास अब दो ऑलराउंडर है दोस्तों, एस अली और पी मिश्रा को। पी मिश्रा को आप किसी भी टीम में मत छोड़िएगा दोस्तों, क्योंकि काफ़ी अच्छे प्लेयर है। उसके बाद हमने गेंदबाजी में डी शर्मा को, पी आचार्य को और एम उजीर को शामिल किया है। तो ये भी काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, ज़रूर आप इसे भी ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं और स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों की दोनों टीमें काफ़ी बढ़िया है, दोनों की दोनों टीमें आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन हमने बनाया है एस हुसैन को, जो कीपर है, और कीपर होने की वजह से हमें ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं। वही एच लको को हमने वाइस कैप्टन बनाया, ये भी काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी कर सकते हैं, तो इनको हमने वाइस कैप्टन बनाया। तो ठीक है दोस्तों, इस टीम को भी सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम को एडिट करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस टीम में कीपिंग पर आ जाते उस एस हुसैन के साथ साथ हमने एस खान को भी इस टीम में चुना है। तो क्योंकि तीसरे जो कीपर इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन एस खान का भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, तो ज़रूर आप इन्हें भी पिक कर सकते हैं। अब चलते बल्लेबाजी पर, तो हमारे पास फिर से तीन ही बल्लेबाज रहने वाले, एच लको को हमने लिया है, एस सिंह वन को लिया है और आर धीमान को वापस लिया है। तीनों की तीनों बल्लेबाज काफ़ी बढ़िया है, ज़रूर आप इन पर दाव लगा सकते हैं। तो चलते बल्लेबाज, माफ़ कीजिएगा, ऑलराउंडर में तो पी मिश्रा तो रहने ही वाले, लेकिन इसके बाद एस अली को हमने लिया है और जे आसिफ को इस बार टीम में शामिल किया है, जो कि काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है तीनों की तीनों, और अच्छे खासे पॉइंट आपको ज़रूर दे सकते हैं। चलते गेंदबाजी पर, तो हमने इस बार फिर से एम उजीर वन को लिया है, उसके बाद हमने इस टीम में एस नेगी को लिया है और डी शर्मा को लिया है। तीनों के तीनों काफ़ी बढ़िया बल ऑलराउंडर, माफ़ कीजिएगा, गेंदबाज है दोस्तों, ज़रूर आप इनको पिक कर सकते हैं और आपको अच्छी खासी अर्निंग करा के दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। ठीक है दोस्तों, फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन हम बना सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन मैंने बनाया है एस हुसैन को बनाया था, लेकिन मुझे नहीं लगता उनको हम बनाएंगे क्योंकि ऑलरेडी एक टीम में हम उनको बना चुके हैं। तो आर धीमान को हम इस टीम का कैप्टन बनाएंगे दोस्तों, और साथ ही साथ एच लोको को बनाने के जगह पे हम यहाँ पे एम उजीर को यहाँ पे वाइस कैप्टन बना सकते हैं। देख सकते हैं क्या काफ़ी अच्छे प्लेयर है दोस्तों, अच्छी खासी गेंदबाजी कर रहे हैं, तो इनको विकेटें भी मिल रहे हैं और इनकी इकोनॉमी भी अच्छी रहती है, तो आप ज़रूर इन पर दाव लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं आर धीमान को हमने कैप्टन बनाया और एम उजीर को वाइस कैप्टन बनाया, तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। एक बार टीम प्रीव्यू फिर से करा देता हूँ। यहाँ पे हमने दो कीपर लिए, एस हुसैन और एस खान को लिया है। वही हमारे पास तीन बल्लेबाज है, एस एच लको, जी सिंह और आर धीमान को लिया है। वही हमारे पास तीस, तीन ऑलराउंडर एस अली है, पी मिश्रा है और जे आसिफ को इस टीम में शामिल किया है। तो ये हमारे पास तीन गेंदबाज भी है, डी शर्मा, एम उजीर और एस नेगी को हमने इस टीम में शामिल किया है। अब बात कर लेते कि कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो हमने आर धीमान को कैप्टन बनाया है, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और अच्छी खासी बैटिंग कर रहे हैं, ज़रूर आपको अच्छी खासी अर्निंग करा सकते हैं, तो आप ज़रूर इनके साथ जा सकते हैं एज अ कैप्टन। वही वाइस कैप्टन हमने एम उजीर को बनाया, काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है दोस्तों, ज़रूर अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं हर मैच में, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इनके साथ भी जा सकते हैं एज अ वाइस कैप्टन। तो बढ़िया टीम बन चुके हैं, मैं कहूँगा ये भी टीम आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए लगा सकते हैं। अब आप पर निर्भर करता है कि आप कौन सी टीम ग्रैंड लीग में लगाएंगे और कौन सी स्मॉल लीग में लगाएंगे। मैं कहूँगा अगर तीनों की तीनों आप ग्रैंड लीग में लगाएंगे तो ज़रूर अच्छी खासी अर्निंग आप करेंगे या फिर ग्रैंड लीग भी आज आप जीत सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करना ना भूलिए ताको भी, ताकि उनको भी अच्छी खासी अर्निंग हो जाए। और आखिर में कहूँगा कि कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, क्योंकि अगर आपको अच्छा लगा और आपने मुझे कमेंट की तो का मुझे मोटिवेट होऊंगा और, और भी अच्छे वीडियो में आप तक पहुंचा सकूंगा। आखिर में फिर से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर इस वीडियो को, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलिए। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।